हेलो स्टुडेंट्स आज में जो टॉपिक आप सभों के समख्च डिस्कूस करने जा रहे हूं वह है थिंकिंग प्रॉसेस अध डिफरेंट स्टेजिस अचाइड डिवलक्मेंट इसके अंतरगत आज हम डिस्कूस करेंगे थिंकिंग क्या है नीचर ओप थिंकिंग और टूल करने जा रहे हैं जैसा कि हम लोग सबें जानते हैं कि मनुष्य इस संसार का सरवाधिक सरवस्रेस्ट प्राणी है इसका कारण यह है कि उसका चिंतन सील होना मनुष्य एक ऐसा प्राणी है जो वह चिंतन सील होता है जिवधारियों में मनुष्य सरवाधिक मनुष्य के विगास का परिणाम यह है कि आज हमारा समाज इतना डेवलब कर गया हमारा रास्ट इतना डेवलब कर गया और समाज सथा रास्ट के पत्रिक व्यक्ति के विगास में वसायत हो पाया है मनुष के सामने जब हम किसी समस्या को प्रसूत करते हैं तो हम उस समस्या से सम्दित ह पर किंदन सबसे पहले करते हैं, किंदन करना के पर संथ कोष़ist करते हैं, जैसा कि हम सब cesa जानते हैं कि बहुत सारे श्रराय ज़िन् ब लिएक जाता लेकिन अब हम कह सकते हैं कि उत्से द्रदिद सबसे हैं, इस पर पॉर्ट को श्रांत्र पर इ hemp two a day, सबहों हैं कि किसी कारे को करने से पहले सोचो थो जो किसी कारे को करने से पहले सोचनी की जो हम बात करते हैं, तो उस पे हम चिंतन और मनन करते हैं, चिंतन की प्रकिलिया में हम बहुत सारे mental activities करते हैं, परन्तु mental activities के साथ साथ हमारा जो भावातमक पक्ष है, जो हमारा emotional का पाठ है, और जो हमारा activity पाठ है, उसे भी आज हम लोग उसे समाविश करते हैं, जैसे कोई एक्जाम्पल के लिए कोई कविता, कोई कहानी, किसी प्रकार का कोई हम अविस्कार करते हैं, तो ये सब भी हमारा जो पार्थ है, चिंतनसील का ही पार्थ है, हम इस पर सोचते हैं, किसी कारे को करने से पहले सोचते हैं, देन उसको हम एग्जेक्यूट करते हैं, किसी कारे को